हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये compressor है। आज मैं compressor के ऊपर से वीडियो बनाने वाला हूं कि compressor यहाँ से गैस्केट जो लीक हो जाता है तो क्यों लीक होता है। तो सबसे पहले आप कंडेंसर, ये रही कंडेंसर आपका। ये कंडेंसर की जो फिन्स देख रहे हैं ना, ये फिन्स झड़ गया है, यानी सड़ने को आ गया कंडेंसर। तो ये कंडेंसर जब सड़ने को आता है ना तो इसके पीछे फ़ैन लगी रहती है। तो इसके पीछे जब फ़ैन लगी रहती है ना तो यहाँ से ठंडी हवा लेता है, ये खींचता है और कंडेंसर को, कंडेंसर में हवा लग के फिर ये ठंडी हवा इधर से कंडेंसर की गर्मी को लेकर के फिर बाहर फेंक देता है। तो ये जब फिन्स जब झड़ने लगता है या सड़ने लगता है ना, तो जितना हवा पहले वो फेंकता था, जब ये फिन्स लगे हुए रहते हैं तो जितना हवा यानी ठंडा हवा ये एब्जॉर्ब करके, गर्मी को एब्जॉर्ब करके बाहर फेंकता था, उतना नहीं फेंक पाता, फेंक पाएगा अभी, क्योंकि ये फिन्स जो झड़ गया था ना इसकी वजह से। तो जब ये कंडेंसर गर्मी को बाहर फेंक नहीं पाएगा तो ये कंडेंसर गैस को आगे भेज नहीं पाएगा, यानी प्रेशर ड्रॉप नहीं कर पाएगा, प्रेशर लिक्विड फॉर्म में जल्दी चेंज नहीं कर पाएगा। जब ये चेंज नहीं कर पाएगा तो compressor के ऊपर लोड आएगा। compressor को काफ़ी हार्ड वर्किंग करना पड़ेगा, यानी compressor को पहले अगर ये नॉर्मल गैस को फटाफट लेके पहुंचा देता था लिक्विड फॉर्म में, यानी एक्सपेंशन कूलिंग कॉइल के पास, तो उतना यह कंडेंसर जब ये चोक हो जाएगा या हाई प्रेशर बनाने लगेगा तो गैस को जल्दी आगे भेज नहीं पाएगा। जब भेज नहीं पाएगा तो इसके ऊपर लोड आएगा। जब इसके ऊपर लोड आएगा तो ये compressor के गैस्केट जो देख रहे हैं ना, जब इसके ऊपर लोड आएगा तो जाहिर सी बात है ये गैस को आगे ढकेलने का काम करता है। जब ढकेल नहीं पाएगा तो ये साइड से लीकेज होने लगता है, यानी कंडेंसर जब आपका चोक हो जाता है या फिर सड़ने को आता है या फिर कंडेंसर की फिल्टर कभी-कभी अगर ब्लॉक हो जाता है तो compressor के ऊपर लोड आता है, इसी वजह से compressor लीकेज मारने लगता है। बस यही रीज़न है इसके, इसके, इससे इसलिए आपको कंडेंसर की प्रॉपर तरीके से ख्याल रखना पड़ेगा कि कंडेंसर आपका बराबर काम कर रहा है क्या नहीं। और कंडेंसर चोक होने से आपका कूलिंग की कैपेसिटी भी कम हो जाती है और कूलिंग कभी-कभी बीच-बीच में आपका छोड़ भी देगा। जैसे 12-1 बजे के टाइम जब गर्मी ज़्यादा रहती है दिन में, तो उस टाइम अगर आप एसी चालू करते हैं, कूलिंग आपका अगर छोड़ देता है बीच-बीच में, तो आप समझ जाइए कि आपका कंडेंसर गया हुआ है। सुबह के टाइम कूलिंग होता है, लेकिन बट शाम के टाइम यानी जब टेम्परेचर दिन में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रहता है, उस टाइम अगर आपका कूलिंग छोड़ देता है तो आप समझ जाइए कि आपका कंडेंसर गया हुआ है। इसकी वजह से आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर ये पार्ट आप चेंज नहीं करेंगे तो compressor की भी वाट लगा सकता है। तो हेलो दोस्तों, आप मेरे चैनल में अगर नए हैं तो प्लीज़ like comment subscribe करना ना भूलें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।